नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और एक बड़ी खबर अभी अभी एनडीए खेमे से आई है, जहां पर यह तय कर दिया गया है एक बार फिर से जो एनडीए के विधानमंडल दल की बैठक हुई थी उसमें यह तय किया गया है कि Nitish Kumar और Sushil Kumar modi की जोड़ी फिर से बिहार में राज करेगी। जी हां, अभी अभी जो खबर आई है उसमें यह तय हुआ है कि Nitish Kumar जहां NDA के नेता होंगे वहीं Sushil Kumar modi NDA के उपनेता होंगे। यानी कि एक बार फिर से Nitish Kumar का तो हालांकि मुख्यमंत्री बनना तय था, लेकिन ऐसी खबरें लगातार पिछले कुछ दिनों से चल रही थी कि शायद इस बार उप मुख्यमंत्री बिहार में कोई और बनेगा, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं सका है। जो खबर आया है उसके अनुसार Sushil Kumar modi ही एक बार फिर से आपको बिहार में उप मुख्यमंत्री के पद पर काबिज दिखाई देंगे। लेकिन इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है, खबर है विधानसभा अध्यक्ष के पद की। इस पर कौन बैठेगा? अब तक इस पर एनडीए की तरफ से जब सरकार चली है तो इस पद पर अधिकार जदयू का रहा है, यानी जदयू के नेता ही इस पद पर आसन रहे हैं। लेकिन इस बार बीजेपी ने दावा ठोक दिया है। बीजेपी के एमएलसी संजय पासवान ने सीधा सीधा कहा है कि इस बार विधानसभा अध्यक्ष का पद बीजेपी के खाते में ही जाएगा, क्योंकि बीजेपी फिलहाल एनडीए में सबसे बड़ी पार्टी है। अभी तक ऐसी कोई खबरें नहीं चल रही थी कि बीजेपी ने किसी पद पर दावा ठोका हो, लेकिन जो ये एक बड़ी खबर सामने आई है, क्या इस पर Nitish Kumar राजी होंगे? अभी जो विधानसभा के अध्यक्ष हैं विजय कुमार चौधरी, वो जदयू के नेता हैं, जदयू के विधायक हैं, लेकिन इस बार क्योंकि सबसे ज़्यादा सीटें एनडीए में बीजेपी की आई है तो ऐसा आपको दिखाई दे सकता है कि शायद इस बार विधानसभा के अध्यक्ष का जो पद है, जैसा कि संजय पासवान कह रहे हैं, शायद इस बार बीजेपी उस पर आपको आसन होते दिखाई देगी। लेकिन कौन होगा ये देखने वाली बात होगी। वहीं आपको बता दें कि आज बीजेपी के विधायक दल का भी बैठक हुआ था, जिसमें तारकिशोर प्रसाद को बीजेपी के विधायक दल का नेता चुना गया है। अन्य अगर बात करें तो उपनेता की, तो रेणु देवी को बीजेपी ने विधायक दल का उपनेता चुना है। अब देखते हैं कि जैसा कि खबरें आ रही हैं कि कल यानी 16 नवंबर को Nitish Kumar शपथ ले सकते हैं मुख्यमंत्री पद की। हालांकि अभी तक इस पर पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन जो खबरें चल रही हैं ये लगातार पहले से ही चल रही थी। जब सब कुछ डिसाइडेड हो चुका है तो अब देखना है कि मुख्यमंत्री पद की शपथ जब लेते हैं तो Nitish Kumar की कैबिनेट में जदयू के कितने मंत्री होते हैं और बीजेपी के कितने। फिलहाल के खबर में इतना ही। खबरों में लगातार बने रहने के लिए देखते रहे हमारे चैनल को। धन्यवाद।